Hello everyone, this is Manish, welcome back to our YouTube channel Corpus juris. आज के इस वीडियो में जो हम देखने वाले हैं नेचर ऑफ evidence act के बारे में। जैसा कि हम अपने प्रीवियस वीडियो में जो है डिस्कस कर लिए, दो वीडियोस हमने इससे रिलेटेड डिस्कस किया था। पहले वीडियोस में हमने देखा था कि क्या हिस्टोरिकल बैकग्राउंड है, यानी कि जो evidence act है उसकी क्या ज़रूरत पड़ी कि रखने के लिए। और दूसरी बात ये भी हम लोगों ने समझा था कि किस तरह से जो है कौन सा भारतीय संविधान का कौन सा ऐसी आर्टिकल है, कौन सी ऐसे अनुच्छेद है जो जो इसको मान्यता देती है लागू होने के लिए। और सेकंड वीडियो में हमने देखा था कि कौन कितने प्रकार के सेक्शन पाए जाते हैं Indian Evidence में, कौन सी सबसे जो है बड़ा चैप्टर है या सबसे छोटा चैप्टर है, कितने चैप्टर पाए जाते हैं, मतलब तमाम जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स थे जो एग्ज़ाम के प्रॉस्पेक्टिव से इम्पोर्टेंट हैं। यदि आप किसी भी स्टेट जुडिशरी का या एपीओ का एग्ज़ाम दे रहे हैं तो उन वो सारा क्वेश्चन जो है उससे रिलेटेड हमने डिस्कस किया था। ये हमारा भारतीय साक्ष्य अधिनियम Indian Evidence Act का थर्ड वीडियो है, यानी कि थर्ड लेक्चर है, जिसमें हम डिस्कस करने वाले हैं नेचर के बारे में, नेचर ऑफ evidence के बारे में, ठीक है। यानी कि भारतीय साक्ष्य जो अधिनियम है उसकी क्या प्रकृति है उसको हम देखेंगे। तो बेसिकली यहाँ पे आप देख सकते हैं कि दो तरह का टर्म इस्तेमाल होता है, एक lex fori और lex loci, ठीक है। अभी हम बताएंगे कि हमारा जो भारतीय साक्ष्य अधिनियम है वो किस टाइप का, इन दोनों में से कौन से नेचर को सो शो करता है वो, इसको देखेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम ये समझ लें कि आखिर में ये दो टर्म जो है इनका मीनिंग क्या होता है, और चूंकि ये दो टर्म इतनी इंपॉर्टेंट है कि पूछिए मत, ठीक है। यानी कि आपसे जो है प्री के पॉइंट ऑफ व्यू से जो है क्वेश्चन जो है पूछ लेता है कि lex loci का अर्थ क्या है, इस तरह से पूछेगा, या कोई केस के हिसाब से रिलेटेड करके दे देगा, या लेक्स फोर, फोरम फोरी करके पूछेगा, ऐसे करके पूछ देता है। एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है इन दोनों से लेकर, ठीक है। तो इसको हम अच्छा समझेंगे। पहले तो एक समझिएगा, एक होता है lex fori और दूसरा होता है lex loci. तो हम लोग कोई भी चीज जब भी लैटिन वर्ड हम लोग पढ़ते हैं तो उसको उसका कुछ ना कुछ मीनिंग होता है, ठीक है। तो उसको जो है अच्छे से पहले उसको हम ब्रेक करके तोड़ करके देखेंगे कि क्या उसका अर्थ है। यहाँ पे आप देख सकते हैं lex fori जो है दो वर्ड से मिलके बना है, एक लेक्स और दूसरा फोरी, ठीक है। लेक्स मीन्स होता है लॉ और फोरी मीन्स होता है फोरम, ठीक है। यानी कि जो है ये किसी विधि स्थान, इसका हिंदी है विधि स्थान, यानी कि फोरम विधि इसको कहते हैं, lex फोरी को जो है हम फोरम की विधि या फोरम विधि के नाम से जानते हैं, ठीक है। अच्छा, अब एक्चुअली में हम इसको पहले एक एक करके समझते हैं, फिर उसको हम देखेंगे, ठीक है। यानी कि हमको पता चला कि ये जो है फोरम की विधि है, ये इसे lex fori कहते हैं, ठीक है। कैसे हम इसको कहेंगे, यदि सपोज करो, यानी ये स्थान विशेष की विधि होती है। सपोज करो यहाँ पे क्या होता है कि कोई ऐसी घटना विदेश में हुई हो, ठीक है, कोई ऐसी क्राइम हो या कोई ऐसी घटना जो है वो विदेश में हुई हो और उस घटना का जो विचारण है वो भारत में होने वाला है, ठीक है। यानी कि कोई ऐसी घटना या क्राइम जो विदेश में हुई हो, उस घटना का जो है ट्रायल, विचारण जो है, सुनवाई वो भारत में होने वाली है। तो ऐसे केस में क्या होगा कि भारतीय साक्ष्य अधिनियम की जो विधि होगी, ठीक है, यानी कि भारतीय साक्ष्य अधिनियम की विधि के अनुसार ही क्या करेगा, उनके उनके ऊपर सारे नियम जो है उस पर क्या होंगे, अप्लाई होंगे, सारे के सारे नियम जो है उस पर लागू होंगे, ठीक है। ये नहीं कि जहां पे वो विचारण, जहां पे वो घटना हुई वहां पे लागू, वो वाली विधि लागू होगी। यानी कहने का मतलब ये है कि अगर विदेश में कोई क्राइम हुआ है, कोई घटना हुई है और उसका सुनवाई भारत में होने वाला है, क्योंकि भारत के व्यक्ति के द्वारा ऐसा ऐसा किया गया है, ऐसी घटना की गई है, तो ऐसे में क्या होगा कि उस स्थान की, यानी कि जहां पे वो घटना हुआ वहां की लागू नहीं होगी, जहां पे विचार हो रहा है, यानी कि भारत में विचार होगा तो भारतीय साक्ष्य अधिनियम के जो नियम दिए गए हैं, जो लॉ है, जो सेक्शन है, वो उस पर एप्लीकेबल होंगे। इसी को कहते हैं क्या, फोरम की विधि, या इसे हम कहेंगे क्या, lex fori. इससे संबंधित एक केस है, केस जो है निहारेंदु दत्त वर्सेस सम्राट का केस है। ये इंग्लैंड में, इंग्लैंड का मामला है और यहाँ पे जो है ये घटना चूंकि इंग्लैंड का है और इसे जो है बताया गया कि ये जो है भारत में जो है भारतीय साक्ष्य अधिनियम के द्वारा जो है इसका ट्रायल होगा, उसके द्वारा जो है इसे सिद्ध किया जाएगा, ठीक है। I hope ये lex fori का कॉन्सेप्ट आप लोगों ने समझ लिया। तो जो हमारा ये भारतीय साक्ष्य अधिनियम है, यानी कि जो अभी हम लोगों ने देखा, हमको तो मेन पढ़ना है कि नेचर ऑफ जो है evidence act, हमको भारतीय साक्ष्य अधिनियम की नेचर पढ़ना है। तो वो जो Indian Evidence Act है, ठीक है, Indian Evidence Act वो कैसा है, वो जो है lex fori है, यानी कि lex fori विधि है ये बिल्कुल, यानी lex fori जो है फोरम की विधि जो है वो लागू होती है Indian Evidence Act पे, ठीक है। ये बात क्लियर हुआ। अब हम देख लेते हैं lex loci, ठीक है। lex loci दो वर्ड से मिलकर बना है, लेक्स और लोसी। यहां पे इसे कहेंगे हम lex loci को, लेक्स मीन्स होता है लॉ, ठीक है, लोसी मीन्स होता है लोकल, यानी कि इसे हम local law के नाम से जानते हैं या इसे लोकल विधि या स्थानीय विधि के नाम से जानेंगे। local law, ठीक है, lex means law, loci means local, local विधि या स्थानीय विधि के हम इसे नाम से जानते हैं। इसको हम देख देख लेते हैं, ये किसी विशेष स्थान यानी किसी स्थान विशेष की ये विधि होती है। सपोज कर लो कि कोई व्यक्ति जो है ये मामला जो है किसी विशेष स्थान से जुड़ा होगा, ठीक है, जैसे कोई व्यक्ति उस स्थान से बाहर गया हो, ठीक है, सपोज कर लो कि मान लो कि अभी हम यूपी में रह रहे हैं, ठीक है, उत्तर प्रदेश का अगर कोई व्यक्ति जो है निवासी है और वो जो है ऐसी लॉ जो उस केवल यूपी में ही लागू होता हो, वो किसी अन्य जगह पे चला गया, मुंबई चला गया या जो है पंजाब चला गया, तो वहां पे उस स्टेट में वो विधि लागू नहीं होगी। तो ऐसे विधि को जो है हम क्या बोलेंगे, local law बोलेंगे या उसे lex loci बोलते हैं। हम लोग बहुत से local law पढ़ते हैं, हर स्टेट के अलग अलग local law होते हैं। जैसे अगर हम बात करें यूपी के local law की, तो यहाँ पे जो है यू हम लोग पढ़ते हैं यूपी लैंड रेवेन्यू कोड, ठीक है, एक पढ़ते हैं हम लोग यूपी लैंड रेवेन्यू कोड, ठीक है, ये 2006 का है, संशोधन है। तो यूपी लैंड रेवेन्यू कोड में जो है ये केवल और केवल जो कहाँ पे लागू होता है, केवल जो है ये यूपी में ही लागू होता है, अन्य जगहों पे ये लागू नहीं होगा, ठीक है। वहीं अगर हम देख लेते हैं रेंट कंट्रोल एक्ट जो है, रेंट कंट्रोल एक्ट ये जो है ये भी जो है उत्तर प्रदेश में लागू होता है, ठीक है। हर जगह के अलग अलग हैं। सपोज करो कि यूपी यूपी जो है पुलिस एक्ट है, तो यूपी में ही केवल उसमें पुलिस से संबंधित नियमों की व्याख्या की होगी कि किस तरह से पुलिस की जो है रूल्स होते हैं, किस तरह से रेगुलेशन होते हैं, कैसे किस प्रकार से वो कार्रवाई करते हैं। उसी तरह से अगर हम उत्तराखंड में जाएं तो उत्तराखंड का पुलिस एक्ट अलग होता है, ठीक है। तो हर स्टेट का local law अलग होता है। अगर वो ऐसा कोई व्यक्ति जो ऐसे कोई क्राइम करता हो उससे संबंधित रिलेटेड जो है उस उस आ, किसी विशेष क्षेत्र से अगर बिलोंग करता हो तो वो जो है उसी क्षेत्र में यदि है तो वहीं पे लागू होगा, किसी अन्य स्टेट में जाएगा तो वहाँ पे लागू नहीं होगा। तो हमने देखा कि lex fori और lex loci क्या होता है। जो हमारा भारतीय साक्ष्य अधिनियम है यानी कि Indian Evidence Act जो है वो कैसी विधि है वो हम हम लोग देख लें कि lex fori यानी कि इसका नेचर क्या है, lex fori नेचर का है। अभी हम लोगों से क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि जैसे और भी हिंदू लॉ अगर पूछा जाए, सपोज करो कि जो हिंदू लॉ होता है, ठीक है, हिंदू लॉ जो है कैसी लॉ है, या हमसे पूछ दिया कि जो है लिमिटेशन एक्ट जो है कैसी लॉ है, लिमिटेशन लिमिटेशन ठीक है, लिमिटेशन लॉ। तो ये देखो हिंदू लॉ जो है किसी ऐसा नहीं है कि हिंदू केवल यूपी में ही लागू होगा, यानी कि पूरे भारतवर्ष में लागू होगा। तो ये चूंकि जो है पूरे सभी जगहों पे लागू होते, ऐसे विधि को हम क्या बोलेंगे, lex fori विधि बोलेंगे, ठीक है। और लिमिटेशन केवल विशेष स्थान पे नहीं लागू होता है। हाँ, अगर कोई, अगर किसी विशेष जो है लिमिटेशन लगाया गया है या किसी विशेष स्टेट में तो वो अलग की बात है वैसे, लेकिन लिमिटेशन जो एक्ट है वो जो है lex fori लॉ होता है, ये पूरा जो है कंट्री में लागू होता है, ठीक है। तो हमने देखा यहाँ पे कि lex fori जो है और जो है lex loci दोनों क्या है, यहाँ पे हम लोगों ने अच्छे तरीके से समझ लिया। उसके बाद हम लोगों ने ये भी देख लिया कि इससे कौन सा रिलेटेड और भी जो इससे संबंधित लॉ हैं उसमें कौन सी विधि होती है, lex fori या lex loci. हम लोगों ने यहाँ पे देखा कि lex fori के एग्जांपल हिंदू लॉ और लिमिटेशन लॉ भी आता है, ठीक है, यानी मुस्लिम लॉ भी इसमें कवर हो जाएगा। यानी और यहाँ पे लोकल विधि में यूपी लैंड रेवेन्यू हो गया, रेंट कंट्रोल हो गया, या जो है पुलिस एक्ट हो गया, ये सारी चीज़ जो है तुम्हारे lex loci में आ जाते हैं, ठीक है। अब एक क्वेश्चन ये आ, होता है, पूछा जाता है कि क्या lex loci यानी local law को आईपीसी का कोई ऐसा सेक्शन है जो परमिट करता है या मान्यता देता है, या कह लो कि वो बताता है कि, कि क्या है, स्थानीय विधि को कोई चीज़ परिभाषित करता है, ठीक है। तो या ये भी कह सकते हैं कि local law जो है आईपीसी के कौन से सेक्शन से गवर्न होता है, तो ये याद रखना सेक्शन 42, ठीक है। यानी कि जो local law है, local law वो आईपीसी का, आईपीसी का एक सेक्शन है सेक्शन 42, उससे जो है वो क्या होता है, गवर्न होता है। इस तरह से हमने जो है इसके नेचर को देखा। I think ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। यदि आप हमारे नए चैनल में न्यू व्यूअर्स हो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें और शेयर ज़रूर करें। Thank you so much.